हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस वड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में सेटिंग्स एप ओपन नहीं हो रहा है तो कैसे इसी 100% ठीक करें तो अगर आप चनल पर पहली बार आए हैं दोडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको मोबाइल के देखे जो सेटिंग वाला एफ है इस पर कुछ सेकेंड तक टैप करके रखना है इसे दबा के रखना है दो से तीन सेकेंड तक तो यहाँ पर आपको एफ इनफो का आप्शन मिल जाएगा इस एफ इनफो वाले आप्शन पर क्लिक करना है या इस पर करकार का लोगो मिलेगा इस पर क्लिक करना है तो जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आप आजाएंगे अब आपको storage, usage या storage का एक option मिलेगा इस option पे click करना है click करने के बाद clear cage और clear data का option मिलेगा या clear data का तो आपको clear data पे click करना है उपर दिखिए so कर रहा है थोड़ा hide है आपके phone पूरा दिखेगा तो clear data पे click करके ok कर देना है इस तरीके से हो जाएगा clear data हो जाएगा setting app का फिर आपको back आना है появ आने के बादger force stop का option मिलेगा याँ पर आप देख सकते हैं force stop पे click करना है फिर देखे force stop पे click कर देना है जैसे click करेंगे याँ पर आप आप आजाएगे अब इतना करने के बादब आपने setting को open करेंगे तो setting open हो जाएगा बिना किसी problem के अगर फिर भी open नहीं हो रहा है तो फिर क्या करना है अपने mobile के power button को जिससे mobile को lock करते हैं उसे दबाख रखना है कुछ second के लिए 4-5 second के लिए तो वहाँ पर आपको reboot या restart का एक option आएगा reboot या restart ओल या option पर किलिक कर देना है मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर है restart का reboot का भी हो सकता है तो आपको इस पर किलिक कर देना है आपका phone automatic switch off होकर switch on होगा फिर जो भी problem रहेगी 100% सही हो जाएगे फिर आप setting आपको open करेंगे तो setting open हो जाएगी और guys एक और तरीका है इसे सही करने का आप उपर से notification बार को इस तरह slide करना अगर नीचे से हो रहा है आपको फर में तो नीचे से उपर कितरह slide करना तो आपको यहाँ पर setting का एक option मिलेगा setting वाले option पर किलिक करना है फिर आपको थोड़ा नीचे आ जाना है और यहां पर app management या app लिष्ट पर किलिक करना है जहां पर सभी app रहते हैं फिर manage app या अइप लिष्ट पर किलिक करना है तो loading होकर सभी app आ जाएंगे अब आपको search bar में किलिक कर की लिखना है launcher तो जैसे launcher लिखेंगे तो system लांचर आ जायगा इस पे किलिक करना है फिर storage यूजेज या storage पे किलिक करना है फिर आपको clear data और रोके कर देना है फिर guys आपका जो setting एफ ए 100% open हो जाएगा बिने किसी problem के और इस तरह सही कर सकते हैं तो आज की विडियो को लाइक और चैनल को subscribe कर लिजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू